पैरामेडिकल के बच्चों तो चलिए आपको बच्चों बता दें। तो चलिए बच्चों बता दें कि U P S M F S C dot O R G जो आपका उत्तर प्रदेश स्टेट मेडिकल फैकल्टी तो चलिए आज हम इसके एक्सेप्टेड एक्सेप्टेड कट ऑफ़ की बात कर लेते हैं, ताकि आप लोग को एक आइडिया पता चल जाए कितना तक आ, कितना तक ये लोग एडमिशन लेंगे, बहुत सारी चीज़ आपको दे रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये कन्फर्म है ना, आप लोग की दिख रहे हैं ना कि यहाँ पे कोई भी इंटरव्यू या एग्जामिनेशन आपका नहीं लिया जाएगा। उसके अलावा जो आपका टेन ट्वेल्व के जो परसेंटेज होगा जुड़कर और जो मेरिट बनाएगी जिसमें सबसे अधिक मार्क्स है उसका फ़र्स्ट अवसर होगा। और सारी जो ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया आपकी ऑनलाइन होगी सार, सारा चीज़ हम आपको स्टेप बाय स्टेप बता दें। आपको पता होना चाहिए कि यूपी में सबसे पहले देते हैं, यूपी का बच्चा बच्चा जानता है, इतना बात आपको भी पता होना चाहिए बच्चों। तो जैसे ही आपको पता है कि जैसे ही इसकी मेरिट लिस्ट आएगी उस आपको पता है कि सबसे पहले देंगे, देख लीजिएगा आप लोग। जैसे ही इसकी आएगी बच्चों, वो तो खैर यहाँ पे जैसे ही अगर अगर मेरिट लिस्ट की तिथि अगर सत्ताईस तारीख को आती है तो सबसे पहले आपको मेरिट लिस्ट हम यूट्यूब पर डाल देंगे, इतना फिक्स गारंटी देते हैं। तो खैर ये तो बात हो गई। अगर बात कर ले बच्चों यहाँ पे जो आपकी एप्लीकेशन स्टार्ट की तो चौदह एक और चौबीस तक लास्ट डेट है। तो आज कितना हो गया बच्चों, आज हो गया आपका, आज हो गया आपका बीस। तो मात्र कितना टाइम बचा आपके पास, तो बोलोगे सर चार दिन बचा है। तो चार दिन टाइम बचा है तो आप लोग फिल कर लीजिए। और देखिए बच्चों कितना बच्चों का पेमेंट कटने के बाद जो डाउट हो गया होगा पेमेंट कटने के बाद, तो पेमेंट एक ही अगर कट गया है तो एक ही बार कीजिए। अगर आपके अकाउंट से अगर पैसा कट जाता है तो आपको बार बार पेमेंट नहीं करना, एक ही बार पेमेंट करना है और चौबीस घंटे या अड़तालीस घंटे बाद वो आपका रिन्यू बढ़िया हो जाता है वो। हाँ अगर नहीं कटा है तब अपना आप पेमेंट कीजिए। ओके बच्चों, तो पेमेंट वाला भी क्लियर कर दिए। अब चलिए इसकी हम जो बता देते हैं आपकी कट ऑफ को लेकर कट ऑफ क्या रहेगा। तो देखिए बच्चों, अगर देखिए आपको भी पता है कि तीन राउंड की काउंसलिंग होती है। यहाँ पर देखिए आप लोग फर्स्ट राउंड, सेकेंड राउंड और थर्ड राउंड। तो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग, अब देखिए तीनों का काउंसलिंग हम कट ऑफ एक्सेप्टेड बता देते हैं। तो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में बता दे जिन बच्चों का जनरल में, जनरल में आपको बच्चों बता दे फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग बता रहे हैं, एक सौ अड़सठ प्लस एक सौ अड़सठ है, एक सौ अड़सठ मान, मान, मान सकते हाँ, एक सौ अड़सठ परसेंट मतलब जो मैट्रिक इंटर दोनों पर जोड़ने पर जो आ रहा है उनका फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग हो जाएगा। अगर बात कर ले जनरल की बात कर ले, अगर ओबीसी की बात कर ले तो ओबीसी की बात कर ले, ओबीसी हो जाएगा बच्चों एक सौ पैंसठ परसेंट पे, दो अथी सौ अथी सौ मैट्रिक सौ सौ परसेंट होता है ना, तो दोनों जोड़ के बता रहे हैं आप लोग तो समझ रहे हैं। तो जनरल का एक सौ अड़सठ बता रहा है, ओबीसी का आपको एक सौ पैंसठ बता रहे हैं। अगर बात कर ले आपका एससी का, चूंकि आपको पता है कि धीरे धीरे बहुत जनसंख्या बढ़ रहा है, आपका पॉपुलेशन पढ़ने वाले की कमी नहीं है। आप अगर बात कर ले एससी का, एससी की बात कर ले, एससी की बात कर ले तो ये हो जाएगा आपका कितना, तो आप लोग बोलोगे कि सर एससी का कितना हो जाएगा, तो खैर एससी के पहले हम आपको बच्चों इसका जो बता देते हैं, ई डब्ल्यू एस का बता देते हैं। तो ई डब्ल्यू एस का भी बच्चों बता दें, ई डब्ल्यू एस का रहेगा कितना, वन सिक्सटी, वन सिक्सटी, हाँ वन सिक्सटी हम ले सकते हैं। तो जनरल में वन सिक्सटी एट, ओबीसी और जनरल में आपका कोई अंतर नहीं रहता, हल्का फुल्का, हल्का हल्का अंतर रहता है। और ओबीसी की बात कर लें one sixty five percent, E W S की बात कर लें वन, वन सिक्सटी या वन सिक्सटी टू भी बोल सकते हैं इसको, समझ गए। उसके अलावा बच्चों अगर यहाँ पर नोट कर लिया आप लोग, अगर बात कर ली आपका एससी की बा-, अ, एस, अगर बात कर ली एससी का, तो जिन बच्चों का, अ, एक आपका, एक आपका वन, वन, वन आपका बता दे कि, अ, जिन बच्चों का एससी में अगर वन एक सौ पचपन आपका होगा परसेंट उनका होगा, और एसटी की बात कर ले तो 150 परसेंट जिनका होगा वे बच्चे के क्या होगा, इनको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की चांसेस है 100%। तो I again repeat, यहाँ पर हम नोट कर देते हैं general, EWS, OBC, SC, ST. अब देखिए जनरल बताया ना आपको कि जनरल कितना रहेगा, तो आप लोग बोलोगे, आप लोग बोलोगे कि सर जिसका जिन बच-, जिन बच्चों का अप्रॉक्सीमेट जनरल का कितना रहेगा, तो चलिए जनरल का 168, ईडब्ल्यूएस का आपको ही पता है 160 या 162 भी ले सकते हैं इसको। ईडब्ल्यूएस की बात कर ले तो 165, एससी की बात कर ले तो एससी की बात कर ले 50, और एसटी की बात कर ले तो 1 इतना, क्योंकि आपको पता होना चाहिए ओबीसी में बहुत कास्ट आ जाते हैं, इसीलिए हम इतना परसेंटेज रखे, बहुत सारे कास्ट आते हैं ओबीसी में। चूँकि, अ, ई डब्ल्यू एस में तो चार ही कास्ट है, ब्राह्मण, राजपूत, भूमिहार, ये लोग चाहे सिख, सैयद, पठान, लेकिन जनरल में भी बहुत ही कम कास्ट, लेकिन ओबीएससी में बहुत ज़्यादा है, इसलिए कट ऑफ इसका जनरल की हल्का इधर उधर रहता है। तो फर्स्ट काउंसलिंग की आप लोग, आप लोग देख लीजिए फर्स्ट काउंसलिंग की। अब चलिए बढ़ते हैं आपको सेकंड काउंसलिंग की तरफ। तो सेकंड काउंसलिंग में general, EWS, OBC, SC, ST. अब देखिए जनरल में जिन बच्चों का हम बता दें बच्चों, जिन बच्चों का जनरल में जिन बच्चों का मार्क्स आपको बता देते हैं कि जिन बच्चों का मार्क्स 160% प्लस होगा उनको एडमिशन हो जाएगा। ईडब्ल्यूएस का बात कर ले, ईडब्ल्यूएस की बात कर ले तो जिन बच्चों का 155 परसेंट आ रहा है उनका हो जाएगा। ओबी ओबीसी की बात कर ले, ओबीसी की बात कर ले तो जिन बच्चों का इनका एक सौ, एक सौ, आपको बता दे एक सौ बावन परसेंट प्लस से ऊपर चालू है उनका हो जाएगा। और एससी की बात कर ले तो एससी की बात कर ले तो जिन बच्चों का वन आपका one one forty five forty five percent आ रहा है उनका हो जाएगा। और एसटी की बात कर लीजिए जिन बच्चों का वन फोर्टी आ रहा है इनका क्या हो जाएगा, सेकेंड काउंसलिंग में हो जाएगा, गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा बच्चों आपको बता दें कि थर्ड काउंसलिंग जो होती है तो उसमें तो लास्ट होती है जो फेस टू फेस वाली, तो उसमें क्या तो खैर बात ही हटाइए, तो उसमें जितने भी सीट बचे जाते हैं वो मिल जाती है बहुत लो कम मार्क्स पे भी, तो उसका बात नहीं करेंगे। लेकिन जो गवर्नमेंट आपका दो दो बताया उसी पर आपको होगी। और जैसे ही आपको आप लोग चूँकि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में या उसका और भी रिलेटेड के बता देंगे आपको, लेकिन मेन बात है कि पहले आप मेरिट लिस्ट जैसे ही आएगा आपको पता है सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी देते हैं यूपी में, इसलिए जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दूसरे चैनल से आपको एक घंटा बाद पता चलेगी, लेकिन हम आते ही सटीक डाल देते हैं। यही तो इसी कारण तो यूपी के बच्चे और जुड़ते हैं हमसे, और आप भी जुड़ जाइए जो नहीं जुड़े। ओके बाय बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो आपका दिन शुभ रहे।